बॉलिवूड की गल्यारों से एकसर किसी न किसी चीज को लेकर नियूज अपडेट्स और गॉसिप सामने आती रहती हैं कभी सेलिबिर्टीज की परस्नेल लाइफ को लेकर तो अपकमिंग मुवीज के बारे में वेल, from South industry to Bollywood and to Bollywood to Hollywood, what's all our special today, let's start Hello you watching, Bazooka Reviews और मैं हूँ आपके साथ, Almas Siddhiki First news from Bollywood for you guys 100 crore club में शामिल हुई मुझिया शर्वरी वाग ने मनाया जशन Horror comedy film मुझिया को रिलीज हुए 26 दिन पूरे हो गए हैं और Supernatural इस film के शुरुवात काफी अच्छी हुई थी जिसे fans ने काफी ज़्यादा पसंद भी किया था जहांपर शर्वरी वाग और अभे वर्मा का शानदार performance हमें दिखाई दिया था इस फिल्म से उन्होंने काफी ज़्यादा उमीदे भी लगाई हुई थी और यह उनकी उमीदे सही साबित हुई हैं आपको बता दे कि मुझिया ने 100 करोड का record बना लिया है यानि कि यह 100 करोड क्लब में शामिल हो गई है जिसका जशन मनाते हुए शर्वरी वाग ने अपन सुनाक्षिस सिन्हा और रितेश देश्मो की अपकमिंग फिल्म काकुडा का जब से अनाउंसमेंट हुआ है तब से ही फैन्स फिल्म से जुड़ा हर अपडेट जो आने के लिए तयार रहते हैं और अब हाल ही में इसका धमाकेदार ट्रेलर भी सामने आया है जिसे देखने के बाद फैन्स का एकसाइटमेंट चौहते आसमान पर है और इस फिल्म की रिलीजिंग डेट का भी इंतजार खत्म हो चुका है यह फिल्म को 12 जुलाई को टीटी प्लैटफॉर्म पर रिलीस किया जाएगा One more news from Bollywood for you guys क्या थी गोधरा कान की पूरी कहानी जानने के लिए हो जाएए तयार फिल्म की रिलीजिंग डेट आई सामने Big Boss OTT 3 में फैंस की फेबरेट बने रनवीर शौरी की अपकमिंग फिल्म एक्सिडेंट और कॉंस्पिरिसी गोधरा की रिलीजिंग डेट कंफर्म कर लिए गई है आपको बताते कि फिल्म को 19 जुलाई को रिलीज किया जाएगा दीपिका के फैन हुए एटली लगाई तारीफों की जड़ी कल की 2898 AD 27 जून को रिलीज की गई थी और आज इसे रिलीज हुए पूरे 6 दिन हो गए हैं और इनी 6 दिनों में फिल्म ने तगरी कमाई कर ली है और अब भी फिल्म का पफर्मिंस काफी साथा अच्छा है फिल्म को फैंस के साथ साथ सेलिब्रिटीज भी देख रहे हैं दरसल उन्होंने कल की 2898 AD देखने के बाद उसका रिविव देते हुए सोशल मीडिया पर एक स्टोरी शेर की है जहां पर उन्होंने डिरेक्टर नागश्विन से लेकर एक्टर प्रभास और एक्टर स्टीपी का सभी की तारीफ की है और उन्होंने अमिताब बच्चन को गौड काया है इसी के सासाथ उन्होंने कमल हासन का भी शुक्रिया अदा किया है सन ओफ सर्दार 2 से बाहर हुई सुनाक्षी सिन्हा शूर्टिंग से जुड़ा आया अपडेट सुनाक्षी सिन्हा और अजे देउगन की फिल्म सन ओफ सर्दार 2012 में रिलीज हुई थी और अब इसका सीक्वल भी जल्द आने वाला है और इस फिल्म से जुड़ा एक और अपडेट सामने आया है स्टार कास्ट को लेकर अकॉर्डिंग टो तर रिपोर्ट से खबर सामने आया है कि सुनाक्षी सिन्हा सन ओफ सर्दा टू में नजर नहीं आएंगी जबके अजे देउगन और संजेदत इस फिल्म में दिखाई देंगे रिपोर्ट की मानने तो इस फिल्म में सुनाक्षी सिन्हा की जगाम रोनल्ड ठाकुन ने ले ली है और इस फिल्म में हमें अब वो नजर आएंगी और फिर्म की शूटिंग चल्द ही स्कॉट्लैंड में शुरू कर दी जाएगी पच्चास दिनों के लिए गुड़ू पंडित ने किया खुलासा मिर्जापूर 3 में नजर आएंगे सचीव जी अब तक कि मोस्ट रवेटेट सीरीज में से एक मिर्जापूर 3 का फैंस पे सब्री से वेट करते हुए दिखाई दे रहे हैं और अब इसे रिलीज होने के लिए जादा दिन नहीं गुड़ा एक और अपडेट साम में आया है दरसल हाल ही में दिये गया एक इंटर्वीव में अली फसल यानि की गुड़ू भाया ने खुलासा किया है कि सीरीज के थर्ड पार्ट में सचीव जी यानि के जितेंद्र कुमार जिन्होंने पंचात्रे में सचीव जी का किर्द रिलीस किया गया था जिससे देखने के बाद फैंस अब फिल्म का बेस अबरे से इंतिजार कर रहे थे क्योंकि यहां पर अच्छी खासी केमिस्ट्री हमें दिखाई देने वाली है पहले ऐसी खबरे आ रही थी कि इस फिल्म को पांच जुलाई को रिलीस किया चाएका और को कंफर्म भी था लेकिन हाल ही में मेकर्स ने अनौंसमेंट करते हुए कहा है कि फिल्म की रिलीजिंग डेट पोस्पांड कर दी गई है और नई रिलीजिंग डेट जल्द ही सामने आजाएगी जिससे फैंस का दिल ठूट गया है तो यह थी दिन भर की तमाम चोटी मुट खबरे वाल आपको कौन से इंफोर्मेशन सबसे जदा अच्छी लगी हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरूर करें